Good morning everyone. So friends, देख लेते हैं आज की वीडियो है क्या दादी माँ के बेस्ट घरेलू टिप्स। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा ही देखिएगा। नंबर वन, खाना खाने के बाद बदहजमी या खट्टी डकार आने की समस्या है तो खाने के साथ प्याज पर नींबू निचोड़ कर खाना चाहिए, इससे बदहजमी नहीं होती है। नंबर टू, चेहरा धोने के लिए दिन में एक बार सादे पानी की जगह चावल के पानी से धोए चेहरा धोएं, रंग निखरने लगेगा। नंबर थ्री, संतरा सुबह खाली पेट और रात के वक्त नहीं खाना चाहिए। नंबर फोर, दही में टमाटर का जूस मिलाकर चेहरे पर लगाएं। दस मिनट के बाद ठंडे पानी से धो लें। रोज़ लगाने से हफ्ते भर में काले दाग धब्बे गायब हो जाएंगे। नंबर फाइव, तरबूज विटामिन सी का अच्छा स्रोत है जो इम्यून सिस्टम को मजबूती प्रदान करता है। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, जो मेरे चैनल पर न्यू आते हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। नंबर सिक्स, अंगूर नमक के साथ खाने से फेफड़ों का कैंसर नहीं होता है। नंबर सेवन, हरी मिर्ची को नेचुरल पेन किलर के रूप में माना जाता है। नंबर एट, एक चम्मच शहद में पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर पीने से खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। फ्रेंड्स, एक चम्मच शहद में पिसी हुई काली मिर्च मिलाकर आप पी सकते हैं और आपकी जो खांसी है वो काफ़ी जल्दी उससे रिलीफ मिलता है। नंबर नाइन, अदरक को कभी भी दूसरी सब्जियों के साथ मिक्स करके ना रखें, इससे अदरक ख़राब हो जाती है। नंबर टेन, नमक में दो से तीन बूंद सरसों का तेल मिलाकर दांतों में मालिश करने से दांतों का पीलापन दूर होता है। नंबर इलेवन, हरे धनिए को अधिक समय तक फ्रेश रखने के लिए गीले कपड़े में लपेट कर रखें। हरा धनिया आपको बिल्कुल फ्रेश मिलेगा। नंबर ट्वेल्व, शैम्पू में चीनी मिलाकर हफ्ते में दो बार बाल धोने से डैंड्रफ हमेशा के लिए ख़त्म हो जाता है। नंबर थर्टीन, गन्ने का रस पीने से हिचकी आना बंद हो जाती है। फ्रेंड्स, यदि जिसकी भी हिचकी की समस्या है और वो गन्ने का जूस पी सकते हैं, यानी कि रस पी सकते हैं, हिचकी आना बंद हो जाएगा। नंबर फोर्टीन, आम के पत्तों के पानी का सेवन करने से पथरी निकल निकालने, शुगर को कंट्रोल करने और वज़न कम करने में मदद मिलती है। नंबर फिफ्टीन, सीताफल खाने से गुर्दों की बीमारी ठीक होती है। नंबर सिक्सटीन, फिटकरी को पानी में घोलकर नहाने से जिस्म की बदबू दूर हो जाती है।
नंबर सेवनटीन, जिन लोगों को ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, जिन लोगों का ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, उनको चाहिए कि वो रोज़ाना खजूर खा लिया करें। खजूर खाने से ब्लड प्रेशर काफ़ी हद तक आ, मतलब कंट्रोल में रहता है। नंबर एटीन, अगर आपकी दाढ़ी मूछ के बाल सफ़ेद हो गए हैं तो रात को आंवले को पीसकर एक लोहे के बर्तन में रख दें और सुबह दाढ़ी मूछ पर लगाएँ, आपके बाल बिल्कुल भी सफ़ेद नहीं होंगे। नंबर नाइनटीन, सौंठ को बहुत महीन पीसकर बकरी के शुद्ध दूध में मिलाकर नाक से बार बार खींचने से सभी प्रकार के सिर दर्द में आराम मिलता है। नंबर ट्वेंटी, कच्ची गोभी खाने से आँखों की रोशनी तेज़ होती है। सो फ्रेंड्स, कच्ची जो गोभी है आप उसको इस्तेमाल करेंगे तो आपकी आँखों को काफ़ी फ़ायदा होता है। नंबर ट्वेंटी वन, अदरक का रस पीने से शरीर की फालतू चर्बी ख़त्म हो जाती है। नंबर ट्वेंटी टू, जामुन के रस में सेंधा नमक मिलाकर दिन में दो तीन बार रोज़ पीने से पेशाब के आ, सारे रास्ते पथरी टूटकर बाहर निकल जाती है। फ्रेंड्स, जामुन का जो रस होता है आप उसमें सेंधा नमक मिलाकर दिन में दो से तीन बार आप उसको पीजिए, आपकी जो पथरी है पेशाब के द्वारा निकल कर बाहर आ जाएगी। नंबर ट्वेंटी थ्री, यदि आपको खट्टी डकारें आती हैं तो मीठा दही या लस्सी का सेवन करें, इससे पेट ठंडा रहेगा और डकारें नहीं आएंगी। नंबर ट्वेंटी फोर, रात को सोते समय अपने पैरों को खुला छोड़कर सोना चाहिए, इससे नींद अच्छी आती है। नंबर ट्वेंटी फाइव, अगर आपको स्वस्थ रहना है तो आप सबसे पहले चीनी और नमक की मात्रा कम करें। नंबर ट्वेंटी सिक्स, सूजी को खाने से हार्ट अटैक का खतरा कम हो जाता है। नंबर ट्वेंटी सेवन, मखाने का सेवन करने से हड्डियां मजबूत बनती हैं। नंबर ट्वेंटी एट, जो औरतें ज़्यादा देर तक एक ही जगह पर बैठी रहती हैं उनका दिमाग कमज़ोर पड़ने लगता है। नंबर ट्वेंटी नाइन, नींबू की पत्तियों को कुचलकर सूंघने से सिर का दर्द ठीक हो जाता है। नंबर थर्टी, दो केला खाने से नब्बे मिनट तक आप ताकतवर बने रहते हो। जिम करने से पहले और बाद दो केला खा लेना चाहिए।
नंबर थर्टी वन, तकिया लेकर सोने से शरीर की हड्डी टेढ़ी हो जाती है और कमर के दर्द की बीमारी लग जाती है। नंबर थर्टी टू, सुबह खाली पेट एक गिलास टमाटर का रस पी पीना हज़ारों दवाइयों से बेहतर होता है। सो फ्रेंड्स, सुबह ना मॉर्निंग में आप टमाटर का जूस पीने की आदत डालेंगे तो आप काफ़ी सारी बीमारियों से आपको रिलीफ मिलेगा और आपकी दवाई बिल्कुल भी छूट जाएगी। नंबर थर्टी थ्री, सुबह खाली पेट सौंफ का पानी पीने से वज़न कम होता है। आप 10 से 15 दिन में ही फ़र्क देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज की ये थर्टी थ्री दादी नानी के घरेलू नुस्खे आपको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर लिखिएगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। आज की वीडियो मेरी यहीं तक की थी। Thanks for watching my video.